हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग आज करेंगे relative velocity में rain man problem. और rain man problem का एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। उसमें क्या था कि Rainfall Vertical हो रही है और मैन के चलने से वो आपको ऑब्लिक लग रही है। तो अब हम उल्टा करेंगे, Rainfall हो तो ऑब्लिक रही है, बट क्वेश्चन ये कि मैन कितनी स्पीड से किस डायरेक्शन में चले जिससे वो Vertical अपीयर होने लगे, Vertical लगने लगे। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन हम लोग उल्टा पूछ रहे हैं। तो देखिए ऐसा है, थोड़ा सा बेसिक समझिए relative velocity का कि जब भी कोई दो ऑब्जर्वर या दो ऑब्जेक्ट एक ही स्पीड से एक ही डायरेक्शन में चलें, एक ही स्पीड से एक ही डायरेक्शन में चले मतलब दोनों की वेलोसिटी सेम हो, ये हमारा क्वेश्चन है। मान लीजिए दो ट्रेन है, वो पैरेलल ट्रैक पे एक ही डायरेक्शन में चली जा रही हैं और दोनों ट्रेन, ट्रेन के विंडोज पे दो बंदे बात करते हुए चले जा रहे हैं और दोनों पैरेलल ट्रैक पे हैं और दो बंदे हैं, एक इस ट्रेन में बैठा है, एक इस ट्रेन में बैठा है और दोनों विंडो पे एक दूसरे से बात करते हुए चले जा रहे हैं। अब दोनों एक ही स्पीड से एक ही डायरेक्शन में ट्रेन चल रही है, तो फॉर द टाइम ड्यूरेशन जब तक ये होगा तो क्या ये पैसेंजर्स जो एक दूसरे से बातें कर रहे हैं फ्रेंड्स, क्या एक दूसरे को चलता हुआ फील करेंगे कि एक दूसरे को रेस्ट में फील करेंगे? तो ऑब्वियसली इसका आंसर है कि रेस्ट में फील करेंगे, क्योंकि दोनों की relative velocity जीरो है। जब relative velocity जीरो होती है तो हम उसको रेस्ट में फील करते हैं। ठीक, अब ये बात अगर समझ में आ गई तो अब ये भी समझिए कि मान लीजिए Rainfall ऑब्लिक हो रही है, ये रही Rainfall जो कि ऑब्लिक हो रही है। अब ऑब्लिक हो रही है तो ऑब्वियसली इसमें एक Vertical कंपोनेंट होगा और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, एक Vertical कंपोनेंट होगा और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा। अब मैन को ऐसे चलना है कि Vertical कंपोनेंट तो खैर मैन तो हॉरिजॉन्टल चलेगा तो उसे Vertical कंपोनेंट में फर्क ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि मुझे परपेंडिकुलर डायरेक्शन एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होती है। मैन को ऐसे चलना है कि उसको हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट दिखाई ना दे, तो उसको सिर्फ उसे Vertical कंपोनेंट दिखाई देगा, तो Rainfall will appear Vertical to him. तो अब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कब नहीं दिखाई देगा? हॉरिजॉन्टल में जब रेस्ट में दिखाई दे Rainfall। अब Rainfall हॉरिजॉन्टल में रेस्ट में क्यों दिखाई देगी? तो relative velocity को जीरो करना पड़ेगा। अब relative velocity जीरो करने की कंडीशन क्या है? सेम स्पीड सेम डायरेक्शन। तो जिधर Rainfall का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, जितना कंपोनेंट की मैग्नीट्यूड है, जितना कंपोनेंट की डायरेक्शन है, मैन को उतनी ही स्पीड से, उतने ही मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड से और उसी डायरेक्शन में चलना पड़ेगा। ये चीज समझ लो। Rainfall का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जिस डायरेक्शन में है, मैन को उसके अपोजिट नहीं, उसी डायरेक्शन में चलना है, तब वो relative velocity जीरो वाला केस बन जाएगा। हॉरिजॉन्टल में कोई कंपोनेंट ही नहीं रहेगा, तो सिर्फ और सिर्फ Vertical रहेगा। ये है लॉजिक।
ठीक, फिर से बोल रहा हूँ, मान लीजिए रेनफॉल ऑब्लिक हो रही है, ये रहा वी आर. अब मैं प्योर मैथमेटिक्स, वो तो पहले लॉजिक था, ये है रेनफॉल, ये ऑब्लिक हो रही है Vertical से थीटा का एंगल बनाते हुए, तो इसका एक कंपोनेंट है वी आर कॉस थीटा और एक कंपोनेंट है वी आर साइन थीटा. भाई ये वाला कॉस थीटा होगा, ये वाला साइन थीटा होगा, और ये है वी आर साइन थीटा, चाहे उधर की तरफ दिखा दें, जस्ट नीचे दिखा दें या थोड़ा सा आगे दिखा दें, ये रहा वी आर साइन थीटा, ये है वी आर साइन थीटा, ये वी आर साइन थीटा, और रेनफॉल का कंपोनेंट ऑब्वियसली इधर आएगा, ये है वी आर साइन थीटा, ऊपर भी दिखाया मैंने वैसे, ये इधर। अब मान लेते हैं for the sake of question कि ये वेस्ट की तरफ है मान लीजिए, तो we R sine theta west है, तो मैन को भी वी एम जो अपना है, मैन की जो स्पीड, मैन की जो वेलोसिटी, उसकी डायरेक्शन है, वो भी वेस्ट में ही रखनी पड़ेगी। अब हमें लास्ट वीडियो में बताया था, मैं फिर बोल रहा हूँ, Relative Velocity का फॉर्मूला क्या होता है, velocity of A with respect to B is equal to V A minus V B. तो velocity of rainfall with respect to man क्या होगा, वी आर माइनस वी एम. तो जो भी वी आर है उसमें माइनस वी एम करना है। माइनस वी एम करने का मतलब क्या है, वी आर हमको पता ही है, वी एम माइनस करने का मतलब है कि वी एम की डायरेक्शन उल्टी कर दो, तो वी एम अगर वेस्ट में था तो माइनस वी एम किधर आएगा, ईस्ट में, तो ये रहा माइनस वी एम ईस्ट में। अब देखो यही तो होगा, इन दोनों का ये आपको इनिशियल टू फाइनल आपको अप्रोच बताई थी, ये रहा वी आर और ये रहा माइनस वी एम, इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो वी एम का जो माइनस है वो इस we are sine theta component को कैंसिल आउट ही कर चुका होगा, तो खाली वी आर कॉस थीटा बचेगा जो कि Vertical आ जाएगा, और ये आ जाएगा वी आर माइनस वी एम यानी कि वी आर एम. तो ये हो जाएगी मैन के रेस्पेक्ट में रेन की Relative Velocity यानी कि एपरेंट। तो एपरेंटली जो है रेनफॉल अब ऐसे Vertical आते हुए लगेगी, जबकि एक्चुअल जो थी वो रेनफॉल ऑब्लिक हो रही थी। एक्चुअल रेनफॉल क्या हो रही थी, ऑब्लिक। मैन को कैसी अपेयर हो रही है, Vertical. तो इसलिए मैन को कितनी स्पीड और कितनी डायरेक्शन से चलना पड़ेगा, तो देखिए माइनस वी एम करें चाहे वी एम करें, मैग्नीट्यूड वाइज तो वी आर का साइन थीटा वाला कंपोनेंट था, वी आर का cos theta vertical, V R sine theta horizontal. तो आप कॉस थीटा साइन थीटा तो याद नहीं रख पाओगे, तो याद रखना कि मैन को रेनफॉल के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के बराबर की स्पीड लेनी पड़ेगी और डायरेक्शन जिधर रेन की डायरेक्शन हो, अपोजिट नहीं, जिधर। तो अगर रेनफॉल वेस्ट में थी तो मैन को भी किधर, वेस्ट में चलना पड़ेगा। Question, rainfall 20 kilometre per hour से हो रही है 30 डिग्री का एंगल बनाते हुए, 30 डिग्री का एंगल बनाते हुए वेस्ट की तरफ, तो एक कंपोनेंट 20 कॉस 30 Vertical आएगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना होगा, 20 साइन 30, साइन 30 की वैल्यू कितनी, हाफ, 20 इंटू हाफ कितना, 10। तो मैन को कितने से चलना पड़ेगा, 10 किलोमीटर पर आवर। और अगर रेनफॉल वेस्ट में हो रही तो वेस्ट में ही चलना पड़ेगा, तो इससे रेनफॉल उसको ऑब्लिक जो हो रही थी वो Vertical लगने लगेगी। तो आप कॉस थीटा साइन थीटा से कंफ्यूज मत होइएगा, आप होना हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट याद रखना है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और उसी डायरेक्शन, ठीक है। तो इससे हम लोग जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है रेनफॉल मैन का, आपको वेक्टर फिगर बनाना चाहिए, वेक्टर ट्रायंगल बनाना आना चाहिए, वी आर का, वी एम का, वी आर माइनस वी एम का, वेक्टर सब्ट्रैक्शन से। तो आप हर क्वेश्चन रेनफॉल मैन का कर लोगे।